दोस्तों नमस्कार, एक वीडियो हम बनाए हुए थे 2 दिन पहले और बताए थे कि 1 घंटे में आप $25 से $50 $100 कमा सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा दोस्तों ने उसको डाउनलोड किया और अब उसमें से कमेंट आ रहा है और बहुत ज़्यादा आदमी का फ़ोन भी आ रहा है, पर्सनल मैसेज भी आ रहा है कि सर उससे अब पैसा कैसे निकालें, क्योंकि उसमें तो पेटीएम का सिस्टम है नहीं। तो आपको बता दें उससे पैसा निकालना बहुत ही आसान है। जैसे कि हम वीडियो बनाए थे उसमें हम आपको बताए थे और दिखाए भी थे कि पैसा इससे हम निकालें और मेरा बैंक अकाउंट में पैसा आया भी, और वो भी बहुत आसानी से। तो चलिए आज जो हम वीडियो बनाने वाले हैं, चाहे ये tango हो या फिर आप लाइवमी हो या कोई भी एप्लीकेशन हो जिसमें कि आपका payoneer अकाउंट सपोर्ट करता है, उससे पैसा कैसे निकाला जाए। तो payoneer account कैसे बनाना है सबसे पहले आपको ये बताएंगे। उसके बाद फिर tango में जा करके आपको आईडी को जो है, जो payoneer आईडी बनाएंगे उसको वहां फिलअप करके पैसा विड्रॉ करके सब चीज़ दिखाएंगे आपको। तो आप लोग बने रहिए वीडियो के साथ। वीडियो थोड़ा हो सकता है कि बड़ा हो, क्योंकि payoneer account उतना आसानी से नहीं बनता है। हमको खुद बनाने में पहले 3 दिन लगा था, आप लोग को बता दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें वर्क करना पड़ता है। वर्क क्या है, छोटा छोटा सा मिस होने के कारण हम नहीं बना पा रहे थे। तो आप लोग को जो हम बताने जा रहे हैं payoneer account, आपको आधा घंटा 15 मिनट लगेगा, लेकिन 100% payoneer account बनाइएगा। और ये वीडियो देखने के बाद कोई और वीडियो देखने का आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा payoneer के रिलेटेड या फिर tango के रिलेटेड। tango में कैसे पैसा कमाना है, जो अच्छा सा ट्रिक दिए थे आपको, उस ट्रिक से सबका सब आदमी पैसा कमा रहा है। अगर आप नहीं कमा रहे हैं तो जाइए मेरा दूसरा नंबर, इसके जो नीचे वीडियो है उस वीडियो को देख लीजिए और फिर आप पैसा कमाना शुरू कर दीजिए। और आपको बता दें tango का लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसमें पैसा कैसे कमाना है ये चीज़ हम इसमें नहीं बता सकते इस वीडियो में, क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को करते हैं शुरू। और अब आप यहाँ मोबाइल पे देख सकते हैं कि कैसे हम payoneer account बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको हम लेकर के चलते हैं tango पर। tango पर चलते हैं और वहां से बताते हैं कि यहाँ पर जो सपोर्ट करता है payoneer account कैसे बनाना है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बता दें, tango मेरा 3 आईडी है, ये तीसरा आईडी है और 2 आईडी से ऑलरेडी हम पैसा निकाल चुके हैं, रिसीव कर चुके हैं। और अभी ये तीसरा आईडी है, इसका भी पैसा निकालेंगे। और एक आईडी पे $25 फर्स्ट रिडीम होता है, फिर दूसरा रिडीम होता है $50। इसके कारण हम 25-25 डॉलर करके सबसे निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अब हम चलिए बताते हैं कि कैसे कैसे निकालना है। सबसे पहले अपना आईडी पे जाना है। tango जो आईडी बनाए हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, लिंक मिल जाएगा, वहां से जा करके आप आईडी बना लीजिएगा। आईडी बना करके उसमें लाइव आइएगा तो बहुत ज़्यादा गिफ्टिंग मिलेगा। तो गिफ्टिंग को निकालना कैसे है, अब चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर रिडीम लिखा हुआ है। जैसे आप आईडी पे जाइएगा तो आपका प्रोफाइल सब नाम वाम डाल दीजिएगा। तो यहाँ देखिए रिडीम लिखा हुआ है, अभी जो मेरा है 2147 है, ठीक है। इसको कैश आउट कैसे करना है, इतना डायमंड को, इतना डायमंड कैश आउट होगा नहीं क्योंकि 5000 डायमंड है लास्ट फर्स्ट रिडीम, जिसका $25 आपको मिलता है। और 5000 डायमंड बनाने में आपको खूब ज़्यादा समय लगेगा, तो 25 से 30 मिनट अगर आप में टैलेंट है तो, हम जिस हिसाब से डायमंड ले लेते हैं। तो चलिए इस पर आपको कैश आउट पर जाना है, ठीक है। कैश आउट पर जाने के बाद कैश आउट पर चलिए, यहाँ देखिए हम ऑलरेडी फिलअप कर चुके हैं अकाउंट, ठीक है, अकाउंट फिलअप कर चुके हैं। तो हम इसमें अब दूसरा आईडी पे आपको फिलअप करके दिखाएंगे, ठीक है। तो इसमें फिलअप करने के बाद यही होता है दोस्त, फिलअप जैसे कीजिएगा कैश आउट पर जाइएगा, ठीक है, कैश आउट पर जैसे जाइएगा तो आपके पास डायरेक्ट डायमंड पर चला जाएगा, ठीक है। ये देखिए जैसे हम कैश आउट पर गए, कौन कौन सा ऐप्स खुल जाता है यार, हाँ, जैसे कैश आउट पर गए तो डायरेक्ट हमको डायमंड पर लेते गया, क्योंकि अभी 5000 डायमंड है नहीं। लेकिन आप अगर कैश आउट पर जाइएगा तो वहाँ पहले payoneer account बनाने के लिए कहेगा। तो हम चलिए दूसरा आईडी पे चलते हैं और देखिए tango का ये दूसरा आईडी है, ये बिल्कुल न्यू अभी बनाए हैं आप लोग को समझाने के लिए सिर्फ, ठीक है। और एक आईडी जो है उस फोन में ही है, क्योंकि ज़्यादा पैसा कमाना है तो ज़्यादा आईडी और ज़्यादा तरह का अलग अलग सिचुएशन से करना पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको ओपन करते हैं और अब बताते हैं आपको कि tango फिलअप आईडी कैसे करना है। तो देखिए हम चले गए अपना आईडी पे, लिंक थोड़ा सा स्लो है, आप लोग को घबराने का ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो देखने के बाद आपको बता दी है कोई भी वीडियो देखने का आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए ये टेक प्रभास के नाम से आईडी है मेरा, इस पर देखिए इसमें अभी हम लॉगिन नहीं किए हुए हैं। इसका जैसे रिडीम पर हम जाते हैं तो ये ले जाएगा आपको payoneer account बनाने के लिए। देखिए कैश आउट पर गए और कैश आउट पर जैसे जाएंगे तो पहले आपको payoneer account बनाने के लिए बताएगा ये, लेकिन यहाँ से आप payoneer account बना ही नहीं सकते, कोई भी नहीं बना सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है जो वेबसाइट दिया गया है उसमें इंडिया है ही नहीं, इंडिया का आदमी कोई नहीं बना सकता है, अदर देश का आदमी बना सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको यहाँ का सिंबल दिखा दें कैसे कैसे क्या है। ये देखिए यहाँ से आपको सब फॉर्म फिलअप करने के लिए कहेगा, लेकिन जब यहाँ तीसरा फॉर्म भरने जाइएगा, इसमें क्या है चैप्टर बाय चैप्टर खुलता है, तीसरा पर जाइएगा तो वहाँ इंडिया आएगा ही नहीं, तो आपका अकाउंट बनेगा ही नहीं। तो अकाउंट बनेगा कैसे ये बताते हैं आपको। तो सबसे पहले आपको चले जाना है क्रोम पर। क्रोम पर चलिए स्पीड में थोड़ा सा बताने की कोशिश करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ इसमें समझने का ज़रूरत है आपको। इसके कारण थोड़ा आप जब payoneer account बनाना शुरू कीजिएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये वीडियो को ओपन कर लीजिएगा और जैसे जैसे बताते हैं स्टेप बाय स्टेप आपको चलना है, ठीक है।
तो सबसे पहले आपको चले जाना है क्रोम पर, ठीक है। हम तो खोल करके रखे थे वेबसाइट, तो चलिए क्रोम पर जाने के बाद आपको सर्च कर लेना है। चलिए गूगल पर भी मिल जाएगा, payoneer सर्च कर लेना है, payoneer लिख करके सर्च करना है। सर्च कीजिएगा तो वहाँ पर आएगा आपका, ये देखिए ये फर्स्ट आया, फर्स्ट में नहीं मिलेगा आपको, सेकंड में देखिए www.payoneer.com, इसमें जो payoneer लिखा हुआ है उसको टच कर देना है। इसको टच जैसे किए तो अब यहाँ से आपका काम चालू हो गया, यहाँ से अब बनाना शुरू। अब इससे थोड़ा सा नीचे जाइएगा, नीचे जाने के बाद ये देखिए, नीचे जाने के बाद यहाँ पर जैसे ओपन किए, नीचे जाने के बाद यहाँ लिखा आएगा रजिस्टर, तो रजिस्टर को आपको ओके कर देना है, ठीक है। नीचे चलने रजिस्टर को ओके कर देना है। रजिस्टर को ओके करने के बाद आपके पास अब फॉर्म आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए IMA, तो फर्स्ट नंबर इसमें डाल दीजिएगा, financer online, I am looking to, कुछ भी डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। I am monthly seller value, इसमें जो है यही डाल, एक नंबर डालना है आपको, क्योंकि इसमें कोई गारंटी नहीं है कितना पैसा आप कमाइएगा। तो इसमें 5,000 से 10,000 लिखा है, 5,000 से मासिक ऊपर, तो इसमें कुछ गारंटी नहीं है। नो डूइंग कोर्स ब्रॉड, तो इसमें कोई ब्रॉड का कोर्स नहीं है, मतलब क्रॉसिंग नहीं है कि हम इतने सा कमाएंगे, तो वो डाल देना है। फिर रजिस्टर पर चले जाना है, फिर अब यहाँ से रजिस्टर पूरा शुरू होगा आपका। देखिएगा यहाँ पर एक एक मिस, अगर एक मिस करते हैं आप तो फिर बनेगा ही नहीं। हमारा बहुत ज़्यादा परेशानी हुआ था अकाउंट बनाने में, तो इसीलिए आप लोग को बताते हैं। हम क्या किए थे, पहले इंडिविजुअल के जगह कंपनी डाल दिए थे, तो यहाँ इंडिविजुअल ही डालना है आपको। कंपनी कौन डालता है, जिसके पास बहुत ज़्यादा आदमी होता है या बहुत ज़्यादा उसको वर्क करना है तब। और कंपनी वाला में डॉक्यूमेंट्स इतना हाई खोजता है कि आपका दिमाग खराब हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले इंडिविजुअल डाल देना है, फिर यहाँ पर देखिए नाम डाल देना है। ये सब आप लोग फटाफट डाल दीजिएगा, तो हम डाल करके आपको बता देते हैं जल्दी से। नाम डाल देना है, लास्ट नाम डाल देना है, फिर ईमेल एड्रेस डाल देना है। कोई भी जो ईमेल डालिएगा वो ईमेल आपके फ़ोन में होना चाहिए, एक OTP उससे मिलेगा आपको। चलिए कुछ भी डाल देते हैं, @gmail.com, ठीक है। अब देखिए यहाँ री इंटर ईमेल डालना है, सेम ईमेल, तो इसको कॉपी करके भी आप डाल सकते हैं। कॉपी कर लिए और यहाँ पर डाल दिए।
चलिए अब यहाँ पर date of birth, date of birth वही डालिएगा जो आपका अकाउंट में हो या फिर जो आपके पैन कार्ड पे हो, अंतर नहीं करना है आपको। तो पैन कार्ड पे जो है वही डाल दीजिए। अभी हम आपको बताने के लिए, क्योंकि मेरा तो बनेगा नहीं अकाउंट, मेरा इस पैन कार्ड पर ऑलरेडी बन चुका है, इसलिए आप लोग को समझाने के लिए हम इतना दूर जा रहे हैं। ये देखिए अब जो है ये दूसरा स्टेप, ये दूसरा फॉर्म है। दूसरे में आपको क्या क्या भरना है, ये इंडिया आया हुआ रहेगा और वही जो tango वाला एप्लीकेशन में है वहाँ इंडिया था ही नहीं। तो यहाँ देखिए एड्रेस लाइन 1, तो इसमें आपको गांव का नाम, मकान नंबर हो तो ठीक है, नहीं तो फिर सिर्फ गांव का नाम या अगल बगल का कुछ भी दे दीजिएगा। अपना गांव का नाम रहे तो और अच्छा है, जो आपका पासबुक में दिए हैं वो भी दे सकते हैं। तो चलिए हम दे देते हैं। उसके बाद एड्रेस 2 में आपको पोस्ट, थाना या वाया, जिला, पूरा एड्रेस देना है, बिहार, झारखंड जहाँ भी हैं उसको लिख देना है। तो चलिए हम भागलपुर दे दिए, बिहार दे दिए, और उसके बाद पिन देना है। तो चलिए अब सिटी टाउन, जो आपके नज़दीकी सिटी टाउन हो, तो हम दे दिए भागलपुर। ये सब ओरिजिनल देना है आपको। पोस्टल जीप कोड, ठीक है, तो जीप कोड मतलब होता है आपका पिन कोड, पिन कोड यहाँ पर दे देना है आपको। चलिए अब यहाँ पर नंबर देना है आपको, मोबाइल नंबर जिस पर कि अभी जस्ट OTP आएगा आपका, तो हम दे देते हैं अपना नंबर दे देना है। अब वेरिफिकेशन कोड तो सेंड कर देना है, यहाँ से सेंड पर जाइएगा तो आपके पास एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, तो उस कोड को यहाँ लगाना है। अभी जैसे है 57 27 सॉरी 62 15 31, 62 15 31, 62 15 31, ठीक है। नेक्स्ट कर देना है आपको। नेक्स्ट करने के बाद अब देखिए एक और फॉर्म आएगा। अभी तो ये 2 नंबर फॉर्म था ना, 2 नंबर है, अभी 3 नंबर फॉर्म आएगा। उसमें अब देखिए क्या क्या भरना है। इसमें enter password, re enter password, security reason में आपको जो इसमें पूछा जाएगा वो हम बता देते हैं अभी जस्ट। तो आपको पासवर्ड वैसा रखना है, नाम के साथ @ हो और 1 2 3 4 कुछ ऐसा अंक डाल देना है जो आपको याद रहे। तो चलिए हम डाल देते हैं।
वो थोड़ा अच्छा से डालना है, JSH Prabhas @12345। चलिए डाल दिए, यही यहाँ भी डाल देते हैं @12345। ठीक है। अब सिक्योरिटी रीजन में आपको पूछा जाएगा आपका बचपन का कुछ यादें या स्कूल का नाम, ये सब, तो आप कुछ डाल दीजिएगा। जैसे हम दोस्त का नाम डाल दिए, फ्रेंड का नाम नीचे पर अब नाम लिख देना है यहाँ फ्रेंड का, हम फ्रेंड का नाम डाले, बचपन का जो दोस्त है मेरा, बस यहाँ नाम कुछ भी डाल दीजिए जो आपको याद हो, क्योंकि ये कभी आपका अगर सिक्योरिटी पासवर्ड गलत होता है तो ये रीजन पूछेगा, तो ये याद रखना चाहिए। तो अपना नाम ही हम डाल देते हैं। चलिए ये हो गया। अब देखिए प्लीज इंटर, क्या हो गया यहाँ, अच्छा सॉरी हम दूसरे जगह नाम तो अपना डालना ही है, यहाँ पर अपना ही नाम डाल दिए दोस्त के जगह। ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कंट्री कहेगा देने, तो कंट्री यहाँ पर दे देना है आपको इंडिया। ठीक है, देखिए इंडिया दिया हुआ है, दे दिए। अब उसके नीचे देखिए यहाँ पर जो है पेन इंडिविजुअल, जो आपका पेन नंबर है उसको डाल देना है। तो यहाँ पर आप पेन दीजिएगा या पासपोर्ट या आधार। पेन अगर आपके पास नहीं है संजोगवश तो पासपोर्ट दे सकते हैं, पासपोर्ट भी नहीं है तो फिर आधार कार्ड दे सकते हैं। तो हम चलिए पैन कार्ड ही दे देते हैं, क्योंकि पेन पर हमारा ऑलरेडी बना हुआ है, लेगा नहीं, लेकिन फिर भी हम आपको बता रहे हैं कैसे करना है। तो चलिए यहाँ पर पेन नंबर हम डाल देते हैं, पेन नंबर, इसके लिए पैन कार्ड आपके पास होना ज़रूरी है, तो हम भी पैन कार्ड लेकर के आए हुए हैं। चलिए पेन में सब बड़ी में होता है, घबराने की कोई बात नहीं है, एकदम आराम से आप लोग भरिएगा। जरा सा मिस होगा तो फिर इस आइडेंटिटी पर दूसरा आईडी भी नहीं बनेगा। चलिए हो गया। पेन वाले का नाम, जो जिसका आप पेन डाले हैं, अगर आपके पास नहीं है तो अकाउंट नंबर होना चाहिए, पेन होना चाहिए एक ही आदमी का। अगर आपके पास नहीं है तो घर में किसी का दे सकते हैं, जिसका दीजिएगा उसी का नाम यहाँ डालना है। ठीक है, जिसका पेन नंबर डाले उसका नाम डालना है।
हम डाल दिए अपना। अब ग्लोस यहाँ पर देखिए एक कोड आया है, ठीक है। ये जो यहाँ पर कोड आएगा आपके पास भी ऐसा आएगा, ये जो कोड है यही डालना है आपको। जैसे मेरा आया है 3MX56, तो यहाँ डाल देना है 3, बड़ी में है तो बड़ी में ही डालना है, MX56, ठीक है। तो अब नेक्स्ट कर देते हैं। अब जैसे नेक्स्ट किए, अब देखिए यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर सब पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ अगर आ गए तो आपका एकदम बन गया, आईडी बनने में अब कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तक आना बहुत ही अनिवार्य है। तो देखिए अब यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर इंडिया INR ही रखना है, INR रखना है आपको, क्योंकि आपको पैसा इंडियन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो दूसरा चीज़ है बैंक ऑफ इंडिया, जो बैंक मतलब जो बैंक आपके पास है, ये ज़रूरी नहीं है कि बैंक ऑफ इंडिया रखना है, जो बैंक आपके पास है बैंक का यहाँ पर नाम डालना है, ठीक है। बैंक का नाम आपका जो है वो डाल दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर आ रहा है सब बैंक का, तो उसको सेलेक्ट कर देते हैं, जिससे हम कर लेते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा, सेलेक्ट कर लिए। अब उसके बाद अकाउंट होल्डर नेम, जो आपका नाम है, जिसका अकाउंट यहाँ दे रहे हैं, जिसका पेन दिए हैं, उसका अकाउंट नंबर नाम यहाँ डाल देना है, नाम यहाँ डाल देना है। उसके बाद देखिए नंबर डाल देना है, फिर से नंबर तो दो बार मांगा था मेरे से, हाँ यहाँ एक ही बार मांग रहा है अभी, तो कोई बात नहीं है। देखिए नाम डाल देना है, फिर अकाउंट नंबर डाल देना है, IFSC code डाल देना है, पेन नंबर यहाँ भी डालना है, अगर वहाँ डाल दिए हैं तो भी यहाँ डालना पड़ रहा है पेन नंबर। और फिर अकाउंट टाइप, तो सेविंग या जो भी है, करंट सेविंग, ज़्यादातर तो सेविंग ही होता है, ये डाल देना है। फिर यहाँ दोनों को ट्रिक कर दीजिएगा, आप एग्री कर दीजिएगा, फिर सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद एक ईमेल आएगा, ये इस बार तो OTP आया था आपके पास फ़ोन पे, लेकिन अब की बार ईमेल आएगा। तो मेल पर जो मेल इसमें डाले हैं, ईमेल पर जाकर के वहाँ एक लिंक आएगा, उस लिंक को टच कीजिएगा तो वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होते ही आपका अकाउंट बन के रेडी हो गया, ठीक है। अब अकाउंट बन गया तो आपका जो जीमेल और पासवर्ड है उसको ध्यान रखना है। अब tango में जाना है आपको, tango में या फिर लाइव मी में, लाइव मी में भी payoneer account ही खोजता है और tango में भी payoneer account ही खोजता है। तो चलिए tango में चलते हैं और यहाँ पर अकाउंट फिलअप करके बताते हैं आपको।